अगर आज हारे तो सब कुछ खो देंगे विराट कोहली दर्ज हो जाएगा शन्मनाक रिकार्ट इंडियन टी डटली के बारहवे सीजन का रोमांच जारी हैं आज यानी रविवार को पहला मुकाबला बैंगलोर और दिल्ली के बीच होगा अंक तालिका में सबसे आखरी पायदान पर चल रही विराट सेना के लिए यह मुकाबला करो या मरो का होगा क्यूंकि अगर आज हारे तो सब कुछ श्कटन अगर विराट कोहली की अगवाई वाली यह टीम बेंगलोरू के एम चिनास्वामी स्टेडियम में होने वाला मुकाबला भी दवा देती है तो वे लगातार शुरुवाती 6 मैच हारने वाली दूसरी टीम बन जाएगी इस से पहले 2013 में दिल्ली लगातार 6 मैच में हार जेल चुकी है यहाँ से कोहली की टीम के पास टूर्नमी इंट में वापसी करना लगभग ना मुम्किन हो जाएगा इस सीजन में लगातार 5 मैच हारते ही बैंगलोर ने हिदरबाद, डेकन चार्जर्जर्स और मुंबई की बराबरी कर ली है डेकन ने 2012 में अपने शुरुआती 5 बनवाए थे तो मुंबई के साथ ऐसा 2014 में हुआ था मुंबई ने 2014 में शुरुआती 5 मैट बनवाने के बाद प्ले आफ में पहुँच कर हर किसी को चौका दिया था हाला कि इसके बाद उसका सफर खत्म हो गया ऐसे में टीम इंडिया को बुलंदियों पर पहुचाने वाले विराट कोहली के सामने भी इंडियन टीडट लीग में अपनी टीम को सम्मान जक्सतर पर लाने का दबाव होगा